कि है दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि स्कूल बसका कलर हमेशा यलो ही क्यों होता है अपने बहुत सारे स्कूल बसका यलो अलग अलग इसकूल वाले चाहिए तो अपना यूनिफ़र्म ही बना लेते लेकिन ऐसा नहीं है दुसरी बात मैंने यूटूब पर इस टापिक पर और वीडियो देखें बट वो वीडियो मुझे फुल साटिस्फाइड नहीं किया मैं भी कह रहा हूं कि आपको ये वीडियो देखना चाहिए क्योंकि मैं इस वीडियो में कम्प्लिट साइंटिफिक रिजन बताने वाला हूं फुल एक्स्प्लेंट करूँगा एक दम आशायन बसाने कि आखिर येलो ही कलर क्यों होता है इसकूल बस का और दूसरा सवाल मेरा यह होगा कि गाड़े के हैं बैक लाइट में हमेशा रेट कलर का इस्तमाल क्यों होता है तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को बिना किसी द आया बट साथ कलर में भी रेट कलर का वेवलेंट सबसे जादा होता है और वाइलेट का सबसे कम येलो मीडियम वेवलेंट वाला एक कलर है लेकिन अगर हम अपने आखों के बात करें तो आखें जिस चीज़ को एब्जॉर्ब करती हैं सेंस करती है आसानी से टारिट करती ह है आसनी से फोकस करती है वो कलर है ये लो कलर को हमारे आखे आसानी से देख सकते हैं बहुत जल्दी बहुत तीजिस से अगर एक जगह कैसारे कलर्स अब डाउन हो रहे हैं वहाँ पर अगर ये लो कलर भी है तो ये लो कलर को हमारे आखे सब से जल्दी देखेंगी ये आखे जो फोकस करती हैं तो हमारा आखों के पीछे का एक हिस्सा है रेटीना और रेटीना में अलग-अलग कलर रिसेप्टर्स हैं जो कलर रिसेप्टर्स में ली तीन कलर के हैं उसमें से एक येलो कलर भी है तो येलो कलर एक में रिसेप्टर्स में से हमारे आखों के रेटीन तो हम आसानी से बहुत जल्दी से धूंद में भी हाँ थोड़ा सा कोहा सा लगा हुआ मोसम साफ नहों या इविन के लाइट भी थोड़ी कम हो तो भी हम यलो कलर को देख सकते हैं एंड डैट ये थे रिजन के हमेशा स्कूल बस का कलर येजलो होता है। तो ये सेफटी रिजनस की वज़े से हैं और हम school bus को road पे चलते हुए आसानी से देख सकते हैं उसे side देख सकते हैं या even कि हमारी गाड़ियों को उसमें से distance बना के रख सकते हैं ताकि बच्चे bus में safe रहें और यही reason है कि हम हमेशा school bus को yellow color में देखते हैं एक और इजन जो इसमें लोग बताते हैं 1949 के बात है 1939 के बात है अमरीका में एक बैठक हुई तो इतिहास भी है पहले से ही हो रहा है बट यलो ही इसलिए क्योंके यलो कलर हम आसानी से टार्गेट कर सकते हैं हम आसानी से फोकस कर सकते हैं हमारी आखें यह लोग को आसानी से सेंस कर सकती हैं एक दूसरा सवाल जो मैंने कहा था वह यह कि रेड़ क्लर का वेवलेंद सबसे ज्यादा होता है और वेवलेंद उसका लगभग 600-700 नैनोमेटर के आसपास होता है और इसी वजह से हम लोग रे लाइट आपको जरूर दिखाए रहा होता है और रिजन यहीं है कि वो जो रेट कलर इस्तमाल हुआ है इसी के वजह से वेवलेंद बहुत ज्यादा है वेवलेंद जिसकी ज्यादा होती है हमें वो कलर दूर से दिखाए पड़ती है इसी लिए गाड़ी में जो बैक राट ह करती है हमारा के तेजिस से यह लोगा को देख सकती है और उसके प्षेगा रिजन रिसेप्टर हमारे आखों के रिटीना में जो कलर रिसेप्टर से वो कैसा लगा यार यह छोड़ा सा वीडियो छोड़ी से जानकारी उम्मेद करता हूं कि आपको पसंद आया होगा लाइक ह्षेख्वी